अब आप एलो माईडियर यूटू प्रेमली आज हम दिखानग वाले हैं जो मौग से चलकर फॉर लाइन जो है कि सीधा नाइवदार होते हुए जो है कि घागरा नदी में जो फॉर लाइन का बिरिद बना जा रहा है तो उस लाइन पर हम आ चुके हैं और उस बीरिद के पास जा रहा है यह सामने पूरा मसें लगी हुई है तो आएखे हम अपने सेक्ट के मदर से चलकर आए हुई हैं तो आए थोड़ा सा दिखाते हैं यह देखिए पूरा यहां पर काम किया जा रहा है कि यह देखिए पूरा धोर्फ लाइन का जो रोड है बनाए जा रहा और आगे मसीन लगी हुई है आए चल कर हम थोड़ा सा दिखाते हैं मसीन का नजारा और वीडियो पर संद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए गा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो आए थोड़ा से यहां से रुख कर हम दिखाते हैं यह द सीधा जो है कि मौफ और लाइन जो की जुवार यह सीधा गोठा से पहले जुकट किया रही सीधा और यह अपना नई बजार आजमगण और जुहाजीफूर का फूल बन रहा है वह सीधा यही लाइन जाता है आगे एक बिरिज है और यहां पर देखिए काम किया जा रहा है भझाए और हम यहां से आगे के साइड के गुम कर चलते हैं आपको लेकर और यहां पर दिकाते हैं यह देखिए अभी पूरा काम बाकी यहां पर अभी काफी समय लग सकता इसको कंप्लीट w corr uses को कंप्लीट होने में तकरीबन एक साल लग सकता है तो इस उसी साफसे से दिखाने के कोशिज कर रहा है देखिए और यह पीछे का साइड हम दिखा देते हैं आगे के साइड भी चलेंगे और पूरा अपडेट भी निकालेंगे और सही तरीके से आपको बताएंगे भी और दिखाएंगे भी क्या कुछ अब्डेट चल रहा है तो यहां से देखिए हम दिखा पा रहा है और यह साइड से हम निकल चुके यहां से और हम बिरिज के पास तकरीबन पहुंचने वाले हैं तो आईए लेकर चलते हैं बिरिज के पास और सब कुछ इसी वीडियो में दिखाने के कोशिस कर आपको और यह बता देए अपना गोरकपुर के लिए यह बिरिज बनाया गया है जो नई बजार से फॉर्लाइन के विरिज यह बनते हुए आ रहे हैं अगे के साइड में चलते हैं थोड़ा सा इस बिरिज का रास्ता हम बताते हैं कहां से कहां तो लग जाना है तो आई है तो हम चलेंगे वहीं पर लेकर आपको और चल कर जानने वाले है कि कितना काम हुआ है जो माउस से फॉर्लाइन चल कर आ रही है अपने नई वाजार से होते हुए अपना घागरा विरिज से तो सब कुछ इस वीडियो में हम दिखाएंगे और हम तग्रीबन फॉर्लाइन पर पहुंचने वाले हैं और यहां पर बता दे कि अभी यह पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है देखिए और काफी हचड़ा हो सकता है आगे हो नहीं सकता हचड़ा है और यहां से आगे के साइड में हम चल कर जाने वाले हैं और तकरीबन बिरिज के पास हम पहुंच आएंगे और यहां से बता दे कि देखने में काफी करीब लगता है मगर है बहुत दूर तो और हम सीधा वहीं पर फोजएंगे और आगे के साइड में हम दिखाते हैं कितना काम हुआ है अपने बिरिज पर करेखा है तो काइद बतादे यहां तलक जो है कि हम चल कर जो है कि अपने गोसी से एङ वे थे और आगे के साइड में जो है कि कांप चल रहा था मगर वहां तलग जो हो है कि हमको जाने नहिकंट दिया गया और बहुत तो दिक्कत होता है नहीं जाने दिया गया तो कोई बात नहीं आगे के साड में हम चल कर बनाएंगे और यहां से तो मुश्किल है तोड़ा जाना क्योंकि बंद कर दिये लोग आने नहीं दिये, काफी दिखकत हुआ क्योंकि बहुत दूर थे चलकर हम आया हुए है इस बिरिज का वीडियो निकालने के लिए मगर हमें जाने नहीं दिए लोग वहाँ पर तो काफी दिखकत हो रही है और यह देखिए हम वहां तलक जो कि नहीं पहुच पाए और यहीं से आधे रास्ते से कटकर हम चले आए और बता दे कि मेहनत हमारी सारी खराब चल गई हेलम आईडियर यूटी पेमली आज हम बताने वाले हैं कि गोला बदार गोरकपुर की जो फॉरलाइन बेरित अपने मौल से चल कर आ रही है घागरा नदी में बनते हुए तो वहाँ पर आज हम गया हुए थे वीडियो निकालने के लिए मगर वहां पर जो है कि हमें जाने नहीं दिया गया क्योंकि हम बहुत दूर से चल कर आए हुए थे कि चल कर दिवह की अपडेट निकालेंगे मगर वहां तलक हमने पहुचने नहीं दिया और रास्ते में ही जो है कि गार्ड ने हमें रोक लिया तो काफी दूर से मेहनत करके हम चल रहा हुए थैं मगर अपडेट आपको नहीं दे पाए क्योंकि वहां पर बता जा रहा कि काम चल रहा है और काम के वज़ा से बंद है तो हमने बताया भाई कि हम भी वीडियो बनाते हैं यूटिब चैनल पर डालते हैं तो हमें परमीशन दिया जाए मगर उन सब नहीं दिया जाने भी नहीं दिया हमें तो खर कोई बात नहीं हम आगे के साइड से जाके जो कि नई बजार से अपडेट निकालेंगे और बता दे कि काफी दूर ते मेहनत करके आना पड़ा था मगर मेहनत सब खराब हो गई और वीडियो हम बिलकल भी नहीं निकाल पाए और आएए हम आगे के साइड में थोड़त अपडेट देते हैं हम आईडियर यूटी पैमली आज हम बताने वाले हैं कि गोला बदार गोरकपुर की जो फॉरलाइन बेरित अपने मोल से चलकर आ रही है घागरा नदी में बनते हुए तो वहां पर आज हम गया हुए थे वी मगर वहां पर जोए हमें जाने नहीं दिया गया क्योंकि हम बहुत दूर ते चलकर आए हुए थे कि चलकर दिवह की अपडेट निकालेंगे मगर वहां तलक हमने पहुचने नहीं दिया और रास्ते में ही जोई कि गार्ड ने हमें रोक लिया तो वो काफी दूर से मेहनत करके हम चलगर आए हुए थे हैं मगर अपडेट आपको नहीं दे पाए क्योंकि वहाँ पर बता जा रहा कि काम चल रहा है और काम के वज़ा से बंद है हमने बता है भाई कि हम भी वीडियो बनाते हैं यूटिब चैनल पर डालते हैं तो हमें परमीशन दिया जाए मगर उन सब नहीं दिया जाने भी नहीं दिया हमें तो खर कोई बात नहीं हम आगे के साइड से जाके जो की नई बजार से अपडेट निकालेंगे और बता दे कि काफी दूर ते मेहनत करके आना पड़ा था मगर मेहनत सब खराब हो गई और वीडियो हम बिल्कल भी नहीं निकाल पाए और आएए हम आगे के साइड में थोड़ा अपड़ दे देते हैं